आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, MNS NEWSLIVE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आंचल। आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। चौसठ साल की उम्र में मिनी ड्रेस। आमतौर पर चौसठ साल की उम्र में भारतीय महिलाएं क्या पहनना पसंद करती है? आप कहेंगे साड़ी या सलवार सूट, लेकिन नीना गुप्ता को देख, देख लीजिए। उम्र के इस पड़ाव पर अपने करियर का सबसे अच्छा दौर एंजॉय कर रही है नीना। निजी जिंदगी में बेहद स्टाइलिश हो रही है। अक्सर उन्हें मॉडल या मिनी ड्रेस में देखा जा सकता है। मंगलवार रात उन्होंने ऐसी ड्रेस पहनी थी कि देखने वाले दंग रह गए। वह मुंबई की सड़कों पर बेहद हॉट अंदाज में स्पॉट हुई। उन्होंने ब्लैक कलर की मिनी ड्रेस पहनी थी। सोशल मीडिया पर एक्ट्रेस की तस्वीरें और वीडियो काफ़ी VIRAL हो रही है। उन्होंने खुद को अपने इंस्टाग्राम पर अपना वीडियो शेयर किया है, जिसके कैप्शन में लिखा है, गर्मी है तो क्या, बूट पहनने का शौक तो पूरा कर लिया। वीडियो में नी-, वीडियो में नीना अपनी गाड़ी से निकलती है और पेपराजी को पोज देती दिखती है। नीना के चाहने वाले उनके इस अंदाज की खूब तारीफ कर रहे हैं। लोग जिसे अपना मानते हैं उससे जुड़ते हैं। ग्यारह अगस्त को रिलीज हो रही है अपनी फिल्म गदर टू के प्रमोशन के लिए चंडीगढ़ आए अभिनेता सनी देओ-, देओल ने कहा कि लोग उसी किरदार के साथ जुड़ते हैं जिसे वो अपना मानते हैं। उन्होंने कहा कि कहानी, निर्देशक और अभिनय आदि सारी चीज़ें अच्छी होंगी तो फिल्म लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। गदर टू में हमने इन सभी बातों का ध्यान रखा है। सनी ने कहा, मैं आम लोगों से जुड़े रोल करता हूँ, लोग भी मेरे फिल्मों के कैरेक्टर को अपना ही मान, मानकर उससे जुड़ जाते हैं। फिल्मों में मेरा एक्शन लोगों को ज़्यादा पसंद आता है। लोगों की इसी डिमांड को देखते हुए मेरी ज़्यादातर फिल्में एक्शन से भरपूर होती है। यह पूछ, यह पूछे जाने पर कि गदर टू का ऐसा कौन सा डायलॉग होगा जो बरसों तक लोगों की जुबान पर चढ़ा रहेगा, सनी ने कहा, खास तौर पर हम डायलॉग पर ध्यान नहीं करते हैं, हम अच्छा काम करने की कोशिश करते हैं। मुझे खुद पता नहीं कि मेरी फिल्म के किस डायलॉग लोकप्रिय हुए, उनके पीछे क्या कारण थे। हमारी कोशिश ऐसी फिल्म बनाने की रहती है जो दर्शकों को पसंद आए। भारत पाक सीमा स्थित अटारी बॉर्डर पर मिले लोगों से समर्थक से खुश सनी ने कहा कि हिंदुस्तान जिंदाबाद का नारा तो वैसे ही लोगों में जोश भर देता है। अटारी बॉर्डर भी हिंदुस्तान जिंदाबाद के नारे से गूंज उठा था। यह नारा लगाते समय अगर लोगों में जोश नहीं भरे तो फिर क्या फ़ायदा।
उन्होंने यह भी कहा, मुझे गर्व महसूस होता है कि जब कोई कहता है कि मेरी फिल्म के किरदार में प्रभावित होकर उन्होंने आर्मी ज्वाइन की। रणवीर सिंह नए डॉन के रूप में सामने आ गए हैं। अब सबकी निगाहें टिक गई है डॉन की जंगली फिल्म रोमा पर। कई लोग इसे फीमेल लीड किरदार के लिए कियारा आडवाणी के नाम की अटकलें लगा रहे हैं। डॉन थ्री के ऐलान के बीच कियारा को एक्ट्रेस एंटरटेनमेंट के ऑफिस में जाता हुआ देखा है। उन्हें फरहान के पार्टनर रितेश सिधवानी के साथ भी स्पॉट किया गया, जो बाद में उन्हें उनकी कार तक छोड़ने आए थे। बता दें कि कियारा वर्तमान दौर की सबसे लोकप्रिय अभिनेत्रियों में से शुमार है। हाल ही में उन्हें सत्य प्रेम की कथा में देखा गया था। उनकी पिछली कई फिल्मों को दर्शकों और आलोचकों का बहुत प्यार मिला है। बात करें पुरानी डॉन की अभिनेत्रियों की, अमिताभ बच्चन वाली डॉन में जीनत अमान ने रोमा की भूमिका निभाई थी, जबकि शाहरुख खान की डॉन सीरीज की दोनों फिल्मों में प्रियंका चोपड़ा ने इस किरदार को निभाया। फिर जाग उठा हूँ मैं डॉन। शेर जो सो रहा है वो जागेगा कब, पूछे है ये सब उनसे कह दो, फिर जाग उठा हूँ मैं, फिर सामने जल्द आएगा, क्या है ताकत मेरी, क्या है हिम्मत मेरी, फिर दिखाने को मौत से खेलना जिंदगी है मेरी, जितना ही मेरा काम है तुम तो हो जानते हो मेरा बाप है, ग्यारह मुल्कों की पुलिस ढूंढती है मुझे, मगर पकड़ पाया है कौन, मैं हूँ डॉन। ये डायलॉग है अगले डॉन यानी रणवीर सिंह के। बुधवार को फरहान अख्तर और रितेश सिधवानी के एक्ट्रेस एंटरटेनमेंट में फर्स्ट लुक वीडियो पोस्ट कर ऐलान किया कि रणवीर ही अगले डॉन होंगे। उन्होंने शाहरुख खान को रिप्लाई कर दिया है। फर्स्ट लुक वीडियो में रणवीर ज़बरदस्त अंदाज में दिख रहे हैं। टीजर की शुरुआत उनके डायलॉग से होती है और अंत में उनका चेहरा रिलीज किया जाता है। फरहान ने वीडियो शेयर करते हुए लिखा, नए युग की शुरुआत हुई, डॉन थ्री यह फिल्म 2025 में रिलीज होंगी। जोया अख्तर की 2015 में रिलीज दिल धड़कने दो के बाद फरहान और रणवीर ने अब फिर से डॉन थ्री के लिए हाथ मिला लिया है। अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS NEWS TV app download करें। इंस्टा लिंक, ट्विटर, हाइकू, फेसबुक और कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप हमारे चैनल को लाइव भी देख सकते हैं W W dot M N S news dot com पर। फिलहाल वक्त हो चला है ब्रेक का, सो ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS न्यूज।